नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra. आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में। उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 21 सितंबर 2020 सोमवार का दिन है। अधिमास अश्विनी मास शुक्ल पक्ष की आज पंचमी और षष्ठी दोनों तिथि है। नक्षत्र है विशाखा और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर बारह बज के छत्तीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, आज का सूर्य उदय होगा सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट पर और आज का जो अशुभ समय होगा वह दोपहर एक बजकर दस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट तक। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के, और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि वालों, आज नसीब का साथ मिलेगा और आज खूबसूरत सच है, यानी कि आज आपके साथ बहुत खूबसूरत होने वाला है, आपके करियर से लेकर आपके व्यवसाय को लेकर और आपके धन को लेकर, क्योंकि आज के दिन कुछ बड़े लोगों से आपकी विशेष व्यक्तियों के साथ आपका उठना बैठना या पहचान हो सकती है, जो कि आपके लिए मिथुन राशि वालों अच्छा है। जीवन साथी का साथ हर कदम पर मिल रहा है और आज के दिन अगर आप किसी प्रॉपर्टी को खरीदने या बेचना चाहते हैं तो यकीनन आप योजना बना सकते हैं। आज का समय अच्छा है। मिथुन राशि वालों, आज के दिन संतान से खुशी मिल रही है, नन्हे से मेहमान के आगमन का संकेत मिल रहा है, ऐसे योग बन रहे हैं। ये आपके लिए बहुत खूबसूरत सच है। मिथुन राशि वालों, आज के दिन आपके करियर में सफलता मिलने के भी योग बन रहे हैं। आज के दिन बच्चों के साथ अगर आप तालमेल बेहतर बनाकर रखते हैं तो यकीनन अच्छी बात है, लेकिन किसी से भी आज के दिन उलझने से बचिए, खासकर अपने पड़ोसियों से। आज अगर आपने कोई योजना बनाई है भविष्य को लेकर, चाहे वो व्यवसाय को लेकर या फिर अपने नौकरी को लेकर, किसी के साथ साझा ना करें। अगर आप सरकारी कार्य वगैरह नौकरी करते हैं तो काम अपने घर में करना चाहते हैं तो यकीन कर सकते हैं। वैसे काम का बोझ भी रहेगा आज के दिन। पर्सनल लाइफ की अगर बात की जाए तो आज बेहतर है। मिथुन राशि वालों, वैसे आज आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और जीवन साथी का कोई अच्छा, यानी जीवन साथी से कोई अच्छी समाचार आपको मिल सकते हैं, चाहे वो संतान को लेकर हो या कोई बड़ी खुशखबरी हो। वैसे अगर मान लीजिए कई दिनों से आपके स्वास्थ्य में परेशानियां चल रही थी तो उसमें भी सुधार होता हुआ नजर आ रहा है। मिथुन राशि वालों, आज जितना ज्यादा हो धैर्य और दृढ़ता के साथ बने रहें। कार्य क्षेत्र पर अपने जो भी प्लानिंग करें किसी अन्य के सामने बिल्कुल भी ना रखें, ना शेयर करें, नहीं तो दूसरा आपके प्लानिंग का फायदा उठा सकता है। धन के मामलों में धन तो आएगा, करियर में सफलता मिलेगी।
आज लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से भी धन लाभ होने के प्रबल योग बन रहे हैं। साथ ही साथ पार्टनरशिप में अगर व्यवसाय करते हैं तो देखिए एक दूसरे के साथ पारदर्शिता बरकरार रखें, यानी कि भरोसा भी बनाए रखें, तभी अच्छा रहेगा। चीजों को बेहतर करने की कोशिश भी करना होगा। वैसे आज घर में आपके शुभ मंगल कार्य हो रहे हैं तो चीजें बेहतर है। वैसे आज के दिन थोड़े खर्च भी होंगे और आज के दिन आपको पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति मिलती हुई दिख रही है। वैसे तो अपने मकान वगैरह आप ले सकते हैं, साथी का साथ मिल रहा है और लव लाइफ में खुशियां हैं, लेकिन कुछ मामलों में संभल के रहना होगा। तो स्टूडेंट की बात की जाए तो पढ़ाई पे फोकस बनाए रखें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। खूब सारा मेहनत करें, लाभ होगा। वैसे धन के मामले में बढ़िया है, करियर भी आपका बहुत अच्छा है, आपका घर परिवार और आपके जीवन साथी के साथ अच्छा है, लव पार्टनर के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा समय बिता रहे हैं। तो कुल मिला के आज के दिन बहुत ही अच्छा कहा जा सकता है, यानी भाग्य का साथ मिल रहा है, नसीब का साथ मिल रहा है। मिथुन राशि वालों, आज आपका भाग्य साथ निभा रहा है 79% और आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर पीला। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।